कुमारी शैलजा यहां पर पहुँच चुकी है और उनसे बाचित कर लेते हैं कि किस परकार से वो देख रही है अब कुरुक्षेतर में यात्रा पहुच गई है और अब कल का दिन और परसो का दिन है यात्रा समापन होगा मैं कितना उत्साह आप देख रहे हैं क्या रिस्पॉंस आप देख पा रहे हैं बेहद रिस्पॉंस है बेहद उत्साह है आपने देखा आज भी सुबा से छे बजे चले हैं लेकिन लोगों की कोई कमी नहीं लोगों के उत्साह में कोई कमी नहीं हमारे नौजवान साथ कैसे भाग रहे थे महिलाएं बच्चे छोटे छोटे बच्चे और कल भी आपने देखा करनाल शहर में रात तक इतनी ठंड में चाहे सुबह हो या शाम हो लोग भारी संख्या में आते हैं और ये तो अब केवल सहलाब नहीं है ये तो एक जन अंदोलन बन चुका है जन अंदोलन की तरफ ये बढ़ता जा रहा है क्या ये जन अंदोलन इसी तरह से अगले साल तक कंटिनू रहेगा 2024 चुनावी वर्ष है तो लोकसभा के चुनाव होने है राहूल जी का ये मकसद नहीं है लेकिन हम लोग इसे ठंडा नहीं होने देंगे और कॉंग्रेस जन इस मेसेज को राहूल जी का जो संदेश है इसको जन जन तक घर घर तक ले कर जाएगे तो हमारे चेहरे तो खिलने ही है हमारे कार्यकरताओं के चेहरे तो खिलने ही है हमें नई उर्जा मिली है मैं एक सवाल मैं लेना चाहूँगा क्योंकि लगातार ये बात की जाती है कि यात्रा का मकसद महंगाई को भगाना भी है कहीं न कहीं महंगाई के खिलाफ भी यात्रा चल रही है दिरुजगारी महंगाई लेकिन हिमाचल में कि अगर मैं बात करूं तो आज तीन रुपे डीजल के रेट बढ़ा दिये गए आपकी सरकार है आप ये देख रहे हैं कि इन्होंने आर्थ व्यवस्था बिलकुल तहस नहस कर दी थी और यहीं कारण है कि वहां की जंता ने बदलाव मांगा था उन्होंने वहां पर बिलकुल खत्म कर दिया है और अब नए सरे से सरकार चली है लोगों तक पैसा जाएगा लोगों का पैसा है उन्हीं तक जाएगा चली बहुत बहुत शुक्रिया तो आप सुन रहे थे कुमारी शैलजा किस परकार से अपनी सरकार को डिफेंट कर रही है कि तीन रुपे अगर डीजल बढ़ा है तो यह कहीं न कहीं लोगों के बीच में ही लोगों का पैसा जाएगा और उनके विकास कारेों में ही यहां द देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्डेवाद